हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। तो साथियों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, जी हाँ साथियों, वही टॉपिक मैं लेकर आया हूँ जो हिंदी जानते हैं लेकिन English नहीं जानते, English पढ़नी नहीं आती, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जी हाँ साथियों, एक Video में आप English पढ़ना सीख सकते हैं। बिल्कुल अभी आपके सामने वीडियो स्टार्ट हो रही है, आप वीडियो देखते रहिए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि टाइटल क्या है, How to write a name. हम इसे बोल सकते हैं कि बारहखडी आपको पता होंगी उस टाइप से। तो सबसे पहले मैं सिंपल तरीके से आपको बता देता हूं, आपको हिंदी में ए आ ई जो हिंदी के जो वर्ण है, अल्फ़ाबेट है, वो आपको अगर आते हैं तो आप English आराम से पढ़ना सीख सकते हैं। अगर आपको नहीं आते हैं तो साथियों आपको वो सीखने पड़ेंगे। तो सबसे पहले ए, ए किससे बनता है? ए, आ डबल ए, ई आई से बनेगा, और बड़ी ई है जो वो डबल ई से, ऊ यू से, बड़ा ऊ डबल ओ से। इसके बाद इसमें मात्रा भी है, ए, ये ए की मात्रा डंडा हो गए, आ, आ के लिए ये हो गया, छोटी ई के लिए ये हो गया, बड़ी ई है जो इसके लिए ये हो गया, ऊ के लिए ये छोटा ऊ हो गया, ये बड़ा ऊ आ जाए तो ये मात्रा होगी इसकी। इसके बाद और भी हैं आगे, वो देख लीजिए। इसके बाद ऋषि वाला होता है री, तो उसमें क्या है, ये हो गया आर आई और ये हो गया ए ई हो गया, ये मात्रा हो गई, ए ए आई और ये मात्रा हो गई, ओ ये हो गए, ओ और ये मात्रा हो गई, औ ये हो गए, अंग ए एन और ये हो गया, आ ए एच या ये हो गया। तो साथियों सबसे पहले तो आपको ये लर्न करने पड़ेंगे कि ए ए से बनेगा, आ डबल ए से बनेगा। तो जैसे ये हिंदी में आएंगे, आपको मैं बता देता हूँ, हिंदी में जैसे ये आ गए तो आपको क्या करना है, उसी टाइप से English में राइट करना है। अभी मैं आपको आगे और बता देता हूँ। जैसे क्या आ गया, क्या मेन चीज ये आपके लिए, कै के से बनता है, ख के एच से, ग जी से बनेगा, जो घ घड़ी वाला घ है वो जी एच से बनेगा, अणे किससे बनेगा, एन से, और च सी एच से, छ C H C double H से। इसके बाद जो आपका जी होगा, जय, सॉरी जय होगा, जे से बनेगा, झ जे एच से, और जो अने है एन से बनेगा। इसके बाद ट होगा, ट टी से बनेगा, ठ टी एच से, डे डी से, ढ ढक्कन वाला ढ डी एच से, अने एन से, त टी से, थ टी एच से, द डी से। इसके बाद ध डी एच से, न एन से, प पी से, फ पी एच से, ब बी से, भ बी एच से, मैं एम से, य वाई से, और इसके बाद रे आर से, ल एल से, व वी से, और जो सलगम वाला स है ये एस एच से, और षटकोण वाला भी ये एस एच से, और स जो है ये एस से, ये वाला से, और है एच से बनेगा, और जो क्षत्रिय वाला होता है ये के एस एच, ये इससे बनेगा। तो साथियों आपको पहले बता देता हूँ, ये सबसे पहले आपको लर्न करने पड़ेंगे। बिल्कुल सिंपल है, कै के से बनता है, ख के एच से बनता है, ये आपको बिल्कुल पता होंगे। अब हम बात करते हैं कि अगर हम कोई अल्फा कुछ हमारे सामने लिखा हुआ है हिंदी में, हम उसको English में कैसे लिखेंगे, तो वो आप देख लीजिए। यहाँ पे लिखा हुआ है अगर कोई वर्ण पूरा आ जाए, वर्ण का मतलब है कि क ख घ कोई सा भी पूरा आ जाए, आप ध्यान दें, उसके बाद कोई मात्रा ना हो, मतलब वो पूरा आ जाए कोई भी, उसके बाद कोई मात्रा ना हो और वह वर्ण अंत में भी ना हो और वो वर्ण है जो वो लास्ट में भी ना हो, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, ए का प्रयोग करते हैं। मतलब साथियों आप ध्यान दें, मैं आपको बता देता हूं, अगर कोई सा भी वर्ण पूरा आ जाए, मतलब क ख घ कोई सा भी पूरा आ जाए, उसके बाद कोई मात्रा ना हो और वो लास्ट में भी ना हो, मतलब कोई भी मात्रा या कोई भी जो डंडे होते हैं ये ना हो और वो लास्ट में भी ना हो, तो हम क्या यूज करते हैं, ए का यूज करते हैं उसके बाद में। जैसे हमारे सामने लिखा हुआ है सचिन, सचिन, स पहला हो गया, स पूरा आ रहा है तो क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा इसके बाद में। च पूरा आ रहा है, लेकिन च साथियों इसमें क्या है, च के ऊपर मात्रा लगी हुई है। आप देखें इसमें, अगर आप देखेंगे तो च के ऊपर क्या है, मात्रा चढ़ी हुई है ई वाली, तो इसके बाद ए नहीं आएगा। तो च सी एच से, और जो मात्रा है मैंने आपको बताया था ई वाली मात्रा किससे बनेगी, आई से। आप स्टार्टिंग में एक बार जरूर देखें, न पूरा आ रहा है लेकिन ये कहां पर है, लास्ट में, तो ए नहीं आएगा। तो हम क्या बनाएंगे, S A C H I N, S A C H I N, ये बन गया सचिन। तो ध्यान दें, अगर कोई भी अल्फाबेट पूरा हो उसके बाद कोई मात्रा ना हो, मतलब क्या ख ग कुछ भी है वो पूरा आ गया, लेकिन उसके बाद क्या है, मात्रा नहीं है और वो लास्ट में भी नहीं है, तो उसके बाद हमें क्या लगाना है, ए का यूज करना है। जैसे और सिंपल सा आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे हमारे सामने लिखा हुआ है चमन, तो चमन में क्या है, च मैं न, तो च पूरा आ रहा है तो च बनता है सी एच से, तो ए लगा दिया हमने, ठीक है। क्यों? क्योंकि पूरा आ रहा है और लास्ट में भी नहीं है। मैं पूरा आ रहा है और ये भी लास्ट में नहीं है, तो इसके बाद भी ए लगा दिया। न पूरा आ रहा है, लेकिन साथियों ये न कहां पर है, लास्ट में है, तो इसके बाद ए नहीं आएगा, तो क्या बन गया, चमन। तो आप ध्यान दें, कोई भी अल्फाबेट पूरा हो उसके बाद में मात्रा ना हो और वो लास्ट में भी ना हो, तो हम क्या करते हैं, ए का यूज करते हैं। बहुत ही सिंपल है, आपको क्या करना है, क ख घ ये सारी चीज़ें याद करनी है और इसके बाद आपको मात्रा याद करनी है। ए, ए का जो डंडा है, आ जो आ के है, ई छोटी ई की जो मात्रा है, फिर बड़ी ई है उसकी मात्रा है, इस टाइप से ये याद करनी है। बड़े आराम से आप कर सकते हैं। तो साथियों आप ये करके देखें, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम रहती है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और ज़रूरत पड़ी तो नेक्स्ट Video भी आपके लिए बना दूंगा जो साथी अच्छे से नहीं पढ़ पाते। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद। और Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.